नमस्कार दोस्तों, tricky guru amit gupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, जब हम reasoning को चैप्टर वाइज सॉल्व करते हैं तो हम प्रश्नों को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन जैसे जैसे हम चैप्टर में आगे बढ़ते जाते हैं पिछले चैप्टर के ट्रिक्स को भूलते जाते हैं। लेकिन परीक्षा में किसी एक ही चैप्टर से प्रश्न नहीं आते, बल्कि सभी चैप्टर से मिक्स रूप में प्रश्न आते हैं। और ऐसे हालत में जब सभी प्रश्न जब एक साथ आते हैं तो कुछ प्रश्नों को सॉल्व करते समय हम ट्रिक्स भूल जाते हैं और प्रश्न को अपेक्षाकृत सॉल्व करने में ज़्यादा समय ले लेते हैं। इसलिए आपको घर पे हमेशा प्रैक्टिस करना चाहिए सभी मिक्स प्रश्नों का। इसलिए आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं reasoning के टॉप 10 प्रश्नों को, जो कि मिक्स रूप में है, ताकि आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस कराई जा सके। तो देखिए स्क्रीन पर यह पहला प्रश्न, ये प्रश्न न्याय वाक्य का है। तो इसके लिए हम चित्र विधि से इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं। कथन में लिखा है कुछ राजा रानियां हैं, तो कुछ वाला प्रश्न हम लोग ऐसे बनाते हैं, वे नारे किसका, एक में लिख देते हैं कुछ राजा क्या है, रानियां हैं। इसमें मैं, मैं बहुत डिटेल में आपको नहीं बताऊंगा, फिर भी जल्दी जल्दी मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा, क्योंकि यहाँ पे हम पूरा विस्तार से उसका भूमिका नहीं बना सकते हैं। हम ये मान के चल रहे हैं कि आप इन सभी प्रश्नों को लगाने में सक्षम है, सिर्फ हम एक तरह से प्रैक्टिस करा रहे हैं आपकी। और दूसरा कथन है सभी रानियां सुंदर हैं, सभी रानियां सुंदर, इसलिए सभी रानियों को हमने घेर दिया सुंदर नामक वृत्त से। ये काम परीक्षा हाल में आप बहुत तेजी से करेंगे, मैं आपको समझाने के लिए बहुत आराम से लगा रहा हूं। अब निष्कर्ष हम चेक करते हैं कौन सा निष्कर्ष सही है। निष्कर्ष एक में लिखा हुआ है सभी राजा सुंदर है। किसकी किसकी बात करें, राजा की और सुंदर की, और कह क्या रहा है सभी राजा क्या है, सुंदर है। तो ये चित्र जो होता है ये कुछ कुछ दर्शाता है, कुछ राजा सुंदर हैं और कुछ सुंदर राजा हैं, लेकिन ये कह रहा है सभी राजा सुंदर हैं, तो ये पहला वाला निष्कर्ष गलत हो जाता है। दूसरा निष्कर्ष देखिए क्या लिखा हुआ है, सभी सुंदर रानियां हैं। अब बात किसकी किसकी कर रहा है, सभी सुंदर रानियां हैं, यानी कि रानियां और सुंदर के बारे में जिक्र किया जा रहा है। तो आपको पता होगा भीतर वाले वृत्त को सभी बोला जाता है और बाहर वाले वृत्त को कुछ बोला जाता है, जबकि इसमें क्या कहा जा रहा है, सभी रानियां सुंदर, यानी भी सभी सुंदर रानियां हैं। बाहर वाले वृत्त को सभी सुंदर रानियां, यानी बाहर वाले वृत्त को सभी बोल रहा है, जो कि गलत है, क्योंकि बाहर वाले वृत्त को कुछ बोलना चाहिए, यानी कि दोनों ही निष्कर्ष यहां पर हमारा गलत हो जाता है। इसलिए विकल्प हमारा हो जाता है विकल्प सी सही, जिसमें लिखा हुआ न तो निष्कर्ष एक और न ही निष्कर्ष दो निकलता है। अब देखिए स्क्रीन पर यह दूसरा प्रश्न, और इसे आप खुद से उत्तर देने का प्रयास करिए, वीडियो को रोक दीजिए और खुद से उत्तर देने का प्रयास करिए। हर प्रश्न के बाद आप वीडियो को रोक दिया करिए, क्योंकि मैं तो रुक नहीं सकता, क्योंकि वीडियो लंबा चला जाएगा। आप वीडियो को रोक के और खुद से उत्तर देने का प्रयास करिए, तब वीडियो को आगे बढ़ा करिए। इसमें पूछा गया कि निम्न आकृति में कुल कितने वर्ग हैं, तो इसे हम ट्रिकी तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं और इसे हम जैसे एक एक गिन कर भी बता सकते हैं कि कितने वर्ग हैं। तो देखिए अगर साधारणतः हम लोग गिने एक दो तीन चार पाँच छः, यानी एक लाइन में छः, तो छः छः बारह छः तिरी अठारह। अब चार चार अगर हम लोग लें एक दो तीन चार पाँच, और इसी तरह से यहाँ पे छः सात आठ नौ दस, यानी चार चार को लेंगे तो दस वर्ग ये हो गया। अब बड़ा वाला लेंगे तो यहां से यहां एक दो तीन और यहां से यहां ये चार, तो अठारह दस अट्ठाईस और चार बत्तीस, यानी टोटल बत्तीस वर्ग होंगे। अब मैं आपको एक तरीका बताता हूं, ट्रिकी तरीका। इसी प्रश्न को आप ट्रिकी तरीके से भी लगा सकते हैं। तो ऐसे हालत में आपको क्या करना है, इस तरह से कितने वर्ग हैं आपको गिन लेना है। एक, ऐसे लिखना नहीं है, सिर्फ गिन लीजिए दो तीन चार पाँच छह, यानी बस गिन लेना है एक दो तीन चार पाँच छह, यानी इस तरह से छह वर्ग हैं। अब ऐसे में कितने वर्ग हैं, तो एक दो तीन, एक दो तीन ऐसे हैं और छह ऐसे, तो गुणे हमने तीन ऐसे वाला लिख लिया है। आप तीन इधर और छह इधर भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब घटते क्रम में इसे लिखना शुरू करिए। छह है तो अब पांच गुणे तीन है तो दो, इसी तरह से पांच है तो यहाँ पे चार और दो है तो यहाँ पे गुणे एक। बस ये याद रखिए दाएं साइड में या बाएं साइड में जो ही एक आए वहीं पे आप अपना कैलकुलेशन रोक दीजिए। तो छह त्रि अठारह, पांच दूना के दस, चार एक चार, फिर से वही बात हो जाएगी, अठारह दस अट्ठाईस और चार बत्तीस हमारा आ जाएगा। इस तरह से गिनने की कोई जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। अब देखिए स्क्रीन पर ही अगला प्रश्न, ये प्रश्न है पासा से संबंधित, डाइस से संबंधित। तो देखिए लिखा हुआ एक पासे की छह सतहों पर अंक एक से लेकर छह तक अंकित है, सतह चार के विपरीत, यानी यहां पर हमसे चार का विपरीत सतह पूछा जा रहा है कि क्या होगा, और ज्यादातर पासों में विपरीत सतह ही पूछी जाती है। तो यहां पर हम, मैंने हर अपने पासे के वीडियो में बताया है कि पासा का कोई भी प्रश्न आए तो आपको क्या गिनना होता है, क्या देखना होता है। सबसे पहले कि कौन सी सतह जो है वो उभयनिष्ठ है, कौन सी सतह उभयनिष्ठ है। तो अगर हम चेक करें तीन को पहले पासे में, देखिए तीन को हम लोग चेक करें दूसरे पासे में तो तीन कहीं नहीं है। अब हम दो को चेक करें पहले पासे के तो दूसरे पासे में दो भी कहीं नहीं है। चार, तो चार भी दूसरे पासे में कहीं पर भी मौजूद नहीं है, यानी कि दोनों पासों में कोई भी ऐसा अंक नहीं है जो दोनों पासों में है, यानी उभयनिष्ठ, यानी कि कॉमन कोई भी अंक नहीं है। तो ऐसी सूरत में आप दूसरा अब ये दिमाग लगाएंगे कि कहीं ये पासा मानक पासा तो नहीं है, क्योंकि जब दोनों पासों में कोई सतह उभयनिष्ठ नहीं तो हो सकता है कि पासा मानक हो, और जब अगर पासा मानक होगा तो इसका कंडीशन बताया गया कि विपरीत सतहों का योगफल कितना होता है, सात होता है। यानी कि अगर चार है तो इसके विपरीत में कितना होगा, तीन होगा। अब चार का विपरीत पूछा जा रहा है तो तीन होगा, लेकिन ये पासा मानक नहीं है, क्योंकि मानक पासा की पहचान सबसे बड़ी क्या है, तो मानक पासा की सबसे बड़ी पहचान ये है कि समीपवर्ती सतहों का योगफल सात नहीं होना चाहिए। आप ध्यान से सुन लीजिए, मानक पासा की यही पहचान जो है काम में आएगी, ये वाली पहचान काम में नहीं आएगी। तो मानक पा, मानक पासा की, स्टैंडर्ड पासा की यही सबसे बड़ी पहचान है कि समीपवर्ती सतहों में से, तीनों सतहों में से किन्हीं भी दो का योगफल सात नहीं होना चाहिए। समीपवर्ती सतह क्या होती है, तो देखिए पहले पासे में देखिए, पहले पासे को ध्यान से देखिए, तीन की समीपवर्ती सतह दो और चार है, या कह सकते हैं कि दो के समीपवर्ती सतह कौन है, पहले ही पासे में देखिए दो के समीपवर्ती सतह तीन या चार है। पहले ही पासे में देखेंगे आप चार के समीपवर्ती सतह कौन है, तो तीन और दो है। यानी कि जो पासे में दिखाई दे रहा है, पासा में जो भी दिखाई दे रहा है उसके इस वाले सतह की लिख दे रहे हैं, दो का समीपवर्ती सतह कौन है, तो तीन है, चार है, चार का समीपवर्ती तीन है, दो है, दो का समीपवर्ती चार तीन है। यानी कि दिखाई देने वाली तीनों सतहें आपस में समीपवर्ती हैं। और एक ट्रिक यह है कि समीपवर्ती सतहें आपस में कभी विपरीत नहीं होती। यह ट्रिक को आप ध्यान से याद रखिएगा, दिखाई देने वाली तीनों सतहों में से कोई भी एक दूसरे का विपरीत नहीं हो सकता। और इसमें याद करने वाली भी कोई बात नहीं है, ये सामान्यतः सोचने वाली बात है कि दो के विपरीत तीन कैसे हो सकता है, क्योंकि ये तो दिख ही रहा है, दो के विपरीत तो इधर होगा, तीन के विपरीत चार कैसे हो सकता है, क्योंकि समीपवर्ती सतह है, तीन का विपरीत अगर होता तो इसके नीचे होता, चार के विपरीत कभी दो नहीं हो सकता, क्योंकि चार के विपरीत दो होता तो इस साइड में होता है। यानी समीपवर्ती सतह कभी विपरीत नहीं होती। तो अब हम इस प्रश्न में देखते हैं चार के विपरीत पूछा जा रहा है। पासा नंबर एक में ध्यान से देखिए, चार की समीपवर्ती सतह में क्या क्या है, तो चार की समीपवर्ती सतह में तीन है और दो है। यानी इससे यह पता चल गया कि चार के समीपवर्ती सतह तीन है और दो है, का मतलब चार के विपरीत कभी भी तीन नहीं हो सकता, नहीं दो हो सकता, और चार के विपरीत चार तो कभी हो ही नहीं सकता है। यानी कि कभी भी चार का विपरीत सतह पूछा जा रहा है तो हमारा आंसर कभी भी तीन या दो नहीं हो सकता किसी भी सूरत में। तो विकल्प ए में देखेंगे तो तीन दो में से तीन और दो दोनों ही लिखा है, यानी विकल्प ए हमारा कट जाएगा। विकल्प बी में देखेंगे तो तीन लिखा हुआ है, तो तीन के चलते विकल्प बी कट जाएगा। विकल्प डी में अगर देखें, विकल्प डी में तो तीन दो में से दो लिखा हुआ है लास्ट में, इसलिए विकल्प डी भी कट जाएगा, इसलिए हमारा आंसर सी बच जाता है। यानी कि एक पांच और छह में से कोई भी चार के विपरीत सतह संभव है। थोड़ा लंबा इसका व्याख्या हो गया, खैर चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इसमें लिखा हुआ पांच लड़कियां आर एस टी पी तथा क्यू उत्तर की ओर मुंह करके एक पंक्ति में बैठी हैं। तो हम ऐसे बैठा लेते हैं, कितनी लड़कियां हैं? पांच।
तो दो ये हो गया, तीन चार, ये पांच लड़कियां हो गई। उत्तर ऊपर की तरफ होता है तो हमने उत्तर की तरफ तीर बना दिया है। अब इसमें देखिए क्या कर रहा है, टी पंक्ति के मध्य में बैठी हुई है, तो टी पंक्ति के मध्य में, तो ये बीचों बीच हमने इसे बैठा दिया। अब ये अपनी जगह से हिल नहीं सकती, इसे डबल गोले में हमने घेर दिया समझने के लिए, इसे दाएं बाएं नहीं हिलाया जा सकता है। अब अगली लाइन बोल रहा है क्यू क्रमशः पी के तुरंत दाएं, क्यू जो है क्रमशः पी के तुरंत दाएं, तो पी को यहां लिख के क्यू यहां लिख सकते हैं, यहां भी लिख सकते हैं क्यू यहां और पी यहां, लेकिन आगे भी कुछ लाइन इसमें अभी लिखा हुआ है। कह रहा है क्यू इसमें असली कर्ता कौन है, क्यू है, क्यू के लिए ही वाक्य बोला जा रहा है। क्या बोला जा रहा है, क्यू क्रमशः पी के तुरंत दाएं तथा टी के तुरंत बाएं बैठी है। यही क्यू पी के तुरंत दाएं है, लेकिन अगला शब्द सुनिए, यही क्यू टी के तुरंत बाएं बैठी है, <coughs> यही क्यू टी के तुरंत बाएं बैठी है। और पहली लाइन पूछ पढ़े तो इसमें लिखा है क्यू पी के तुरंत दाएं है, पी के तुरंत दाएं हाथ पर भी हो गया। <coughs> एस पंक्ति के अंतिम छोर पर नहीं है, यानी कि अंतिम छोर यानी कि अब दो ही जगह खाली, यानी यहां पर एस नहीं है, अब यहां पे नहीं तो एक ही जगह बचा है, यानी कि एस यहां पर है। अब एक ही नाम बचा है वो है आर, तो आर को हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं। अब प्रश्न पूछा जा रहा है कि आर के बाईं ओर, तो बायां हाथ आपका इधर है तो इनका भी बायां हाथ इधर है, क्योंकि उत्तर की तरफ चेहरा है तो बायां हाथ इधर होगा ही। आर के बाईं ओर तीसरे स्थान पर कौन बैठा है, एक दो, और तीसरे स्थान पर कौन है तो क्यू है। हमारा आंसर हो जाता है विकल्प बी, जिसमें क्यू लिखा हुआ है। अब अगला प्रश्न देखिए, और इसे लगाने का प्रयास करें वीडियो को रोककर। देखिए इसको हम दो तरीके से, इसको इस प्रश्न को भी हम लोग दो तरीके से सॉल्व करेंगे। एक देसी ट्रिक से, यानी कि अगर ट्रिक भूल जाए तो क्या करें, और एक इसके बाद मैं ट्रिक भी बताऊंगा क्योंकि ट्रिक की दिक्कत यह है कि कभी-कभी भूल भी जाता है। तो 21 लड़कियों की एक पंक्ति में, तो सबसे पहले हम लोग 21 लोग बना देते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21। 21 लड़कियों की पंक्ति में तो 21 हमने लोग बना दिया पंक्ति में। जब मोनिका 4 स्थान दाईं ओर खसकी तब वो बाएं सिरे से 12वीं हो गई, यानी बाएं सिरे से वो क्या हो गई, 12वीं हो गई, यानी 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12वीं, यानी यही हो गई। बाएं सिरे से चौथी हो गई, ये 12वीं हो गई।
लेकिन कब हुई? जब चार स्थान दाईं ओर खिसकी है, जब चार स्थान दाईं ओर वो खिसकी है तब जाके बारहवीं हुई है, यानी इससे पहले वो चार स्थान इधर रही होगी, यानी कि एक दो तीन चार, यानी कि पहले वो यहां रही होगी, या हम लिख सकते हैं यानी कि पुराना पुराना स्थान और ये जो है वो इसका नया स्थान है, ये वाला ये नया स्थान है और ये जो स्थान है ये पुराना स्थान है। तो अब पूछा जा रहा है पंक्ति में दाएं सिरे से उसकी पहली की स्थिति, पहली की स्थिति यानी कि ये वाली स्थिति पूछा जा रहा है, किधर से? तो दाएं सिरे से। तो इधर से गिन लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, यानी कि चौदहवीं है, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है सी, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है विकल्प बी। अब इस प्रश्न को हम अगर ट्रिकी तरीके से लगाएं तो किस तरीके से लगाएंगे? तो देखिए सबसे पहले लिखा हुआ है टोटल कितनी लड़कियां थी, तो कुल लड़कियां हैं इक्कीस, ठीक। उसके बाद ऐसे प्रश्न में जब लिखा रहा है कि वह लिखा है कि बाएं सिरे से बारहवीं हो गई, बाएं सिरे से बारहवीं हो गई यानी कि नई स्थिति क्या है, बाएं से बारहवीं नई स्थिति है। तो जब भी, भी नई स्थिति दे तो आप पुरानी स्थिति पता करिए, पुरानी स्थिति दे तो नई स्थिति पता करिए। तो नई पुरानी नई स्थिति दे रहा है तो अब हमें पुरानी स्थिति, पहले की स्थिति पता करनी चाहिए। पुरानी स्थिति तब क्या है? तो देखिए पुरानी स्थिति कैसे पता करेंगे, तो आप पीछे जाएंगे प्रश्न में ऊपर तो लिखा रहेगा कभी दाएं खिसक गई लिखा रहेगा, किसी प्रश्न में बाएं खिसक गई लिखा है। तो जब दाएं खिसकने के लिए कहे तो आप उतना ही बाएं खिसका दीजिए, यानी कि घटा दीजिए। जब बाएं कहे तो घटाइए, दाएं कहे तो जोड़िए। तो जब दाएं खिसकने के लिए कहे तो आप बाएं खसकाइए यानी कि माइनस करिए, और जब बाएं कहे तो या आप दाएं खिसकाइए यानी कि प्लस करिए। तो यहां ऊपर लिखा हुआ है दाईं ओर खिसक गई, तो यानी आपको बाएं ओर खसकाना है, यानी उल्टा करना रहता है। कितना? तो चार स्थान, तो बाएं चलना है यानी बारह से बाएं तरफ हम जाएंगे, बाएं से कोई भी व्यक्ति बारहवां है फिर हम बाएं तरफ ही जाएंगे, यानी कि माइनस होता है बाएं का मतलब। तो चार स्थान इसमें माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तो बाएं से ही हो जाएगा ये आठवां। ये है पुरानी स्थिति। अब पूछ रहा है कि दाएं से उसकी पहले की स्थिति क्या है, यानी अब पूछा जा रहा है दाएं से स्थिति। तो एक ट्रिक है, दाएं बराबर या अंत का स्थान बराबर कह लीजिए, बाएं को मान लीजिए प्रारंभ से स्थान, दाएं को मान लीजिए अंत से स्थान, या डायरेक्ट इसी पर समझिए, दाएं से स्थान बराबर होता है कुल स्थान माइनस बाएं से स्थान और प्लस एक, ये ट्रिक है। तो कुल स्थान कितना है? इक्कीस। बाएं से स्थान कितना है, क्योंकि यही वाला स्थान पूछा जा रहा है पुराने स्थिति, इसलिए इसी को लिखा जा रहा है, और प्लस एक, यहाँ पे कोई चिन्ह नहीं इसलिए प्लस मानते हैं। इक्कीस और एक इसको जोड़ लेते हैं, प्लस प्लस पहले इक्कीस और एक बाईस, और बाईस माइनस आठ, तो फिर से हमारा आंसर आ जाएगा चौदह। तो ये काम बहुत जल्दी होगा, मुझे बताने में, समझाने में, लिखने में ज़्यादा समय लग रहा है आपको। अगर इससे प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको इस प्र-, ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने में एक मिनट भी नहीं लगेगा। तो अब देखिए अगला प्रश्न, ये देखिए दिशा परीक्षण का प्रश्न है। इसमें लिख रहा है पी क्यू के पैंतीस मीटर दक्षिण पश्चिम में है। तो देखिए इसमें ट्रिक ये है कि पी क्यू, पी के बाद क्यू लिखा है, लेकिन आप सबसे पहले दूसरा वाला नाम पहले बना लिया कर। देखिए लिखा है पी क्यू, तो आप क्यू पहले बनाइए, अगर लिखा रहता क्यू पी के तो पी पहले बनाते, यानी बाद वाला नाम को पहले बना लेंगे तो आपको बनाने में आसानी हो जाएगा। तो क्यू को हमने पहले बना लिया। अब क्या लिख रहा है, पी जो है, यानी इसमें कर्ता क्या है, पी है, तो पी किधर है, क्यू के 35 मीटर दक्षिण पश्चिम में, तो दक्षिण ये है और पश्चिम ये है, तो दक्षिण पश्चिम का मतलब इसी के बीचों बीच में वो है। कौन, तो पहला वाला नाम यानी पी। अब अगली लाइन में कह रहा है कि आर, आर जो है, आर नाम का जो व्यक्ति है वो किधर है, तो क्यू के, यानी इसी क्यू के दक्षिण पूर्व में, तो दक्षिण ये है और पूरब ये है, यानी इसी के बीचों बीच में है, और उतनी ही दूर जितनी दूर ये है, तो ये भी इतनी दूर आएगा। कौन है, तो आर है। अब प्रश्न पूछा जा रहा है आर पी के किस दिशा में, अब कर्ता कौन है, यानी किसके बारे में पूछा जा रहा है, तो आर, जो पहला नाम होता है उसी के बारे में ज्यादातर पूछा जाता है, यानी आर के बारे में पूछा जा रहा है कि आर किधर है, किसके हिसाब से, तो पी के हिसाब से, तो पी के हिसाब से किस दिशा में है, तो पूर्व दिशा में है, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है विकल्प बी पूर्व। अब अगला प्रश्न देखिए और वीडियो रोक के इसका आंसर देने का प्रयास करिए। तो देखिए कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो देखते के साथ ही आंसर मिल जाते हैं, और कभी-कभी प्रश्न आसान तो होते हैं लेकिन हम जल्दीबाजी में उन्हें परीक्षा की हड़बड़ी में देख नहीं पाते हैं। तो कोई दिक्कत नहीं है, प्रैक्टिस जितना ज़्यादा करेंगे आपका स्पीड उतना ही बढ़ेगा, आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को सही सॉल्व कर पाएंगे। तो विकल्प ए में ध्यान से देखिए, लिखा हुआ है एक छः दो नौ, तो एक और छः सात, यानी आपस में जोड़ना है, सात और दो बराबर में ही आ जाएगा। विकल्प बी में देखिए तीन चार एक आठ लिखा है, तो तीन और चार सात और सात एक आठ, यानी ये जोड़ के बराबर ये लिख दे रहा है। विकल्प सी में देखिए लिखा है दो तीन चार नौ, यानी प्लस प्लस या बराबर दो तीन पाँच पाँच चार नौ। लेकिन विकल्प डी में ऐसा नहीं है, इसलिए यही हमारा अलग हो जाएगा, विकल्प डी अलग है। इसमें अलग छांटना था, विजातीय छांटना था, असमान छांटना था। अब देखिए अगला प्रश्न, लंबाई, लंबाई संबंधी मीटर समानुपात विद्युत शक्ति संबंधी क्या होगा? तो ये एक तरह से जीके का प्रश्न है, विज्ञान का प्रश्न, विज्ञान की जानकारी होगी, जीके की जानकारी होगी, तभी इस तरह के प्रश्नों को पूछा जा, बताया जा सकता है, क्योंकि reasoning में कुछ प्रश्न ऐसे जरूर आते हैं जिसमें जीके की जानकारी अपेक्षित होती है। तो लंबाई का मात्रक है मीटर, उसी तरह से विद्युत शक्ति का मात्रक क्या है, तो हमारा आंसर हो जाएगा विकल्प सी वाट। अगला प्रश्न देखिए, लिखा है डीओजी संबंधित जेड, तो तीन अक्षर के बदले में ज्यादातर में तीन अक्षर होता है, लेकिन इसमें तीन अक्षर के बदले में जेड यानी कि एक अक्षर लिखा हुआ है, तो ज्यादा संभावना है कि ये तीनों अक्षरों को जोड़ने के बाद कुछ किया गया है या जोड़ ही कर लिख दिया गया है। तो यहां पर देखें हम डीओजी, तो ऐसे प्रश्नों को तेजी से अगर आपको सॉल्व करना है तो ए से लेकर जेड तक अक्षरों की संख्या आपको एकदम रटी होनी चाहिए, विपरीत अक्षर भी आपको रटे होने चाहिए। तो देखिए डी आता है चार नंबर पे, ओ आता है पंद्रह नंबर पे और जी आता है सात नंबर पे। सबको जोड़ेंगे तो छब्बीस होगा और छब्बीस नंबर पे आता है जेड, तो यही लिख दिया गया है। उसी तरह से सी आता है तीन नंबर पे, ए आता है एक नंबर पे, अब टी आता है बीस नंबर पे। तो बीस तीन तेईस और एक चौबीस, यानी अब देखना है कि चौबीस नंबर पे कौन आता है, तो एक्स आता है, तो एक्स यानी कि विकल्प ए हमारा आंसर हो जाता है। यानी अक्षरों को रटा रहेंगे तो आपको ये ऐसे प्रश्न बहुत चुटकियों में सॉल्व कर लेंगे। देखिए अब अगला प्रश्न, देखिए इसमें लिखा हुआ है, मैं लिख दे रहा हूं वाई डब्ल्यू यू एस। इस प्रश्न को मैं परंपरागत तरीके से भी सॉल्व करूंगा और ऐसा भी तरीका बताऊंगा जिससे आप इस तरह के प्रश्नों को कभी-कभी सेकेंडों में भी सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए ज्यादातर में पहले से पहले का ही अंतर होता है, ज्यादातर में, कभी-कभी पहले से लास्ट का भी हो सकता है, लेकिन ज्यादातर में पहले का पहले से। तो y के बदले में क्यू लिखा गया है, तो आपको आसानी से पता चला कि y से पहले ही क्यू आता है, यानी कि माइनस में होने की संभावना है, कंफर्म नहीं है, संभावना है। W और उसके बदले में लिखा है O, यानी कि ये भी माइनस में ही जा रहा है। अब कितना माइनस में है, तो इसके लिए एक तरीका है, अगर आपको अक्षर सभी याद है तो। तो यहां पर आप देखेंगे y आता है 25 नंबर पे, तो उसके बदले में q 17 नंबर पे आता है, y 25 q 17 नंबर पे। तो आप जब 25 में से 17 घटाएंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 8। उसी तरह से w आता है 23 नंबर पे और O आता है 15 नंबर पे, घटाएंगे तो आ जाएगा 8।
उसी तरह से यू के बदले में एम लिखा है तो यू आता है टी बीस पे, यू यानी इक्कीस पे, इक्कीस में से तेरह घटाएंगे आंसर आ जाएगा आठ। उसी तरह से एस और के के बदले में एस आता है उन्नीस पे, के आता है ग्यारह पे, <coughs> घटा देंगे तो आठ आ जाएगा। यानी इससे हमें यह पता चल गया कि इसमें माइनस की क्रिया हो रही है, माइनस कितना हो रहा है तो माइनस आठ के हिसाब से आंसर आ रहा है। तो अब उसी तरह से जेड आता है छब्बीस नंबर पे, तो इसमें से माइनस आठ करने से हमारा आंसर आएगा। तो माइनस आठ करेंगे तो कितना आएगा <clears throat> अट्ठारह। <clears throat> तो अठारह नंबर पे क्या आता है तो आर आता है, यानी पहला अक्षर आपको आर होगा। तो आर लेकिन विकल्प ए में भी है, बी में भी है, इसलिए हमें इतना तो क्लियर हो गया, या तो हमारा आंसर ए होगा या तो हमारा आंसर बी होगा, इन्हीं दोनों में से कोई ना कोई एक आंसर होने वाला है। तो अब हम दूसरा अक्षर चेक कर लेते हैं। दूसरा अक्षर एक्स, एक्स आता है चौबीस नंबर पे और इसमें से कितना घटाना है तो आठ, तो चौबीस में से आठ घटाएंगे तो हो जाएगा सोलह। सोलह नंबर पे क्या आता है पी, तो अभी भी दो विकल्पों में पी है, इसलिए दूसरा अक्षर ज्ञात करने से कोई लाभ भी हमें नहीं मिला। अब हम तीसरा अक्षर पता करेंगे। तीसरा अक्षर है भी, भी का मतलब बाईस पे आता है, बाईस में से आठ निकालेंगे तो हमें पता चलेगा कि आता है चौदह, चौदह नंबर पे आता है एन, तो एन किस विकल्प में है तो एन भी विकल्प ए और बी दोनों में है, यानी कि दूसरा और तीसरा अक्षर खोजने से हमें कोई लाभ नहीं हुआ। पहला तो हमें अक्षर पता ही करना था कि किससे शुरू हुआ, लेकिन दूसरा और तीसरा ऐसे प्रश्न में जब कॉमन रहे तो आपको अक्षर खोजने ही नहीं चाहिए, खोज के दोनों हमने बेकार में समय व्यर्थ कर दिया। तो ऐसे प्रश्नों को अगर आपको निगाह में आ जाता है कि कॉमन अक्षर है जिसे हम खोजने जा रहे हैं तो आप खोजा ही ना करिए, बल्कि एकदम अंतिम अक्षर खोजते हैं। यानी टी आता है बीस नंबर पे, इसमें से आठ निकालेंगे तो कितना हो जाएगा बारह, बारहवां अक्षर होता है एल, इसलिए हमें पता चल गया विकल्प बी नहीं होगा विकल्प, बल्कि विकल्प ए हमारा आंसर होगा। अब ऐसे प्रश्न को अगर हम और कभी-कभी जब अगर हमारा निगाह पड़ जाए कि पहला अक्षर कॉमन है, अगर पहला अक्षर देखिए विकल्प ए में भी आर पी है, विकल्प बी में भी आर पी है, तो जब दो अक्षर दो दो विकल्प में है तो आप शुरू करना खोज कर चाहे तो एकदम लास्ट वाला अक्षर खोजिए। यानी अगर आप जान गए कि माइनस माइनस आठ हो रहा है तो आप डायरेक्ट टी का खोज लीजिए, क्योंकि अंतिम अक्षर सभी विकल्पों में अलग है, अलग अलग है। विकल्प ए में एल लिखा है, विकल्प बी में अंतिम अक्षर एम है, विकल्प सी में टी है और विकल्प डी में अंतिम अक्षर एस है, यानी सभी अक्षर अलग अलग है, यानी एक ही अक्षर से हमारा आंसर मिल जाएगा। तो आप समझ जाएंगे। तो ही क्या करेंगे, बीस में से आठ निकालेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि बारह आएगा, बारह बराबर एल, और एल केवल एक ही विकल्प में है, विकल्प ए में। तो दोस्तों आज का ये छोटा सा टॉप टेन reasoning का मिक्स प्रश्नों का ये श्रृंखला आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही ट्रिकी वीडियो मैं समय समय पर लाता रहता हूं। धन्यवाद दोस्तों।